Dosto, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Google photos में अपनी जो फ़ोटो है उनको कैसे save कर सकते हैं परमानेंटली। हाँ दोस्तों, आप ज़िंदगी भर के लिए Google photos app में अपनी फ़ोटोज़ को, वीडियोज़ को save कर सकते हैं। यहाँ पे क्या करना होगा, सिंपल सा तरीका है, मैं आपको बताने वाला हूँ। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में फ़ोटोज़ लिख दीजिए, चैनल को subscribe करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हम फ़ोटोज़ ऐप पर चलते हैं। Google photos का ये ऐप होता है, इस पर हम जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद इस टाइप का इंटरफेस यहाँ पे दिखाई देता है। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा ऊपर आपको यहाँ पे एम का ऑप्शन दिख रहा है ना ऊपर राइट साइड में, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक किया, इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो फ़ोटोज़ सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में ऊपर आपको backup एंड सिंक का ऑप्शन दिखेगा, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे इसको ऑन कर देंगे, ऑन हो गया। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ये ऑन हो गया। अब आपकी जो फ़ोटो वीडियोज़ है वो ये जो ईमेल आईडी दिख रही है ना, इसमें save हो जाएगी। यानी कि आपका जो भी डेटा है, पंद्रह जी बी डेटा आप इस ईमेल आईडी में यहाँ पे पंद्रह जी बी तक जितनी भी फ़ोटो है वो सारी फ़ोटो आप यहाँ पे Google photos में यहाँ पे save कर सकते हैं ज़िंदगी भर के लिए। अब मान लो आपका मोबाइल चोरी हो जाता है या रीसेट हो जाता है तो फ़ोटो वीडियो डिलीट हो जाएगी। चोरी करेगा कोई तो मोबाइल को रीसेट करेगा तो वो डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो आप कैसे जो सारी फ़ोटो वीडियोज़ है आपके मोबाइल में उनको दूसरे नए मोबाइल में ला सकते हैं। तो आपको नए मोबाइल में जाकर के फ़ोटोज़ ऐप में जाना है और वहाँ पे जाने के बाद में ये ही ईमेल आईडी आप वहाँ पे डाल दीजिएगा। यानी कि जब आप अपना मोबाइल बूट करते तो ईमेल आईडी ये वाली डालिएगा, आपकी जितनी भी फ़ोटो वीडियोज़ होगी वो सारी क्लाउड स्टोरेज से आपके मोबाइल में backup हो जाएगी दोस्तों। अब यहाँ पे आप देखिए नीचे आपको ऑप्शन भी दिखेंगे, यहाँ पे अपलोड साइज़ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे ओरिजिनलिटी पे क्लिक करना, बस दोस्तों ये ओरिजिनल ओरिजिनल क्वालिटी है, इसको आप यहाँ पे चूज़ कर लेना। और इसके बाद में नीचे मोबाइल डेटा यूजेज, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप डेली का कितना डेटा अपने मोबाइल का backup करना चाहते हैं। यानी आप देखेंगे कि ये जो backup होता है इसमें जो एमबी खर्च होती है, नेट खर्च होता है ना दोस्तों, तो कितना नेट आप डेली का खर्च करना चाहते हैं, तीस एमबी या अनलिमिटेड, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है backup device folder, तो यहाँ से आप फोल्डर भी backup कर सकते हैं। तो मेरे मोबाइल में ये फोल्डर है, तो इनमें से जो भी फोल्डर मैं यहाँ पे backup करना चाहूँगा, क्लाउड स्टोरेज में save करना चाहूँगा जितनी भी इस backup को, तो मैं उनको ऑन कर दूँगा कर दूँगा। तो यहाँ पे इस तरीके से आपके मोबाइल में जो भी फ़ोटो वीडियोज़ है वो सारी save हो जाएगी ज़िंदगी भर के लिए। बस आपको यहाँ पे ऊपर backup एंड सिंक के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये ईमेल आईडी में save हो जाएगी दोस्तों।